इस सब गुफ्वा बहुत दूर तक गई हुई है अब हम लोग जाने कोई को तिया एक किला था जो की पलड गया अभी मंदिर में तब्दील हो गया अभी दूप में घरित क्रिए बाव समाल गह रखो मास वास लेके चल रहे है है दो गस दूरी मास कै जरूरी कहां थे न कुछ भी मतलब कुछ भी तो मेरी नानी के यहां से वह हाड़ली तीन मिनट का रास्ता है तो मैंने बोला क्यों ने एक्स्प्लोर कर दिया जाए अब यहां वैसे ही बहुत लोग आते हैं वीडियो बनाने और हम बाजू में रहके वीडियो नहीं बनाएंगे तो कि जब बारिश होती है ना तो पानी यहां तक आता है गंगा का कि यहां से सीधा जाएंगे तो गंगा जमुना नदी गंगा नदी समुद्र कूप त्रित तित्री क्या हिंदी थोड़ी भी के मेरी पहाड पर है यह यह पहले किला हुआ करता था कोई राजा का अब इसके बार में इता डीटेल मालूम नहीं है एक अंदर बैठते हैं उनको मालूम है अगर वह बता है तो कोई बाबा ने श्राप दिया तो यह पुरा पल्टी हो गया यहां बहुत सोने मिलते हैं बहुत और यहां दिवाल पर कारी-गरी क्या है इसके एंडरी कुछ मालूम है तो कुछ इसके बारे में क्या हुआ करता था क्या था कैसा तो यहां रहता तो मालूम ने इसके बारे में कैसा आत्मी है तू पहले तो तुम फिर क्या होगा बाबा ने श्राप दे दिया तुम को फिर मर गया फिर जिन्दा होगे तूम आभी कि बैसिकली यह जो है यह यह एक राजागा गड़ था और इसको किसी सेंट ने किर्स किया तो यह पूरा अपसाइड डाउन हो गया और पुरी हर जगे आग लग गई तभी इसका ना जूसी पड़ा अब बंड टाउन जूसी का मतलब है जला हुआ शहर समुद्र कुप का तिर्थ यहां है यहां बहुत ही गहरा कुवा भी है आओ देखते हैं कि कुछ भी यहां के खिलाफ करने से एक लाग के उपर तक का फाइंड पाड़ सकता है कि अब बहुतार दिये आशिकों का मेला क्या कि इसमें लोग कोईन डालते हैं क्या पता क्यों आवाज गुंस्ती भी है हेलो हेलो का कोईन है और पाव जल रहे हैं चटके बट रहे हैं है हर कोईन कुछ दुआ मांगे डाल दे कार करी ले जल तेंपो चलावा जाई मत्ता पानी में गया पानी में गया पानी में गया पानी में गया मतलब यहां कोई हमको मिले तो उन से हम पूछे कानी कल मैं आया था तो एक अंकल थे वो पूरी कानी नरेट कर रहे थे तब मैंने कैमरा नहीं लाया था तो महला हो मेरी अरे तितिली और मेरा एक्सिडेंट हो गया हुआ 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 है यह हनुमान जी की मंदिर है यह बाल कृष्णा दाज जी महाराज की फोटो यहां के महाराजा की है पाल दर्शन इसके आजब जा नहीं सकते और यहां कोई भी आ सकता है कभी भी रात के टाइम नहीं आ सकते कि बहुत पड़ी हिस्ट्री है अब भी तो अपने को इतना नौलेज है नहीं इसके बारे में जो कुआ है उसके बारे में मैंने एक जन से पूछा तो बोलते हैं कि 4 समुंद्र का पाणी असमें उन्होंने किसी का नाम बताय कि विघ्क यहीं से समुंद्र का का पाणी छोड़ा गया था यहां तीन दिन किया करने दी आएंगे और यहां तीन रात तपस्य करेंगा सो यह एक आनी बहुत बढ़ी है अभी हम हम को उन्होंने बहुत सारे यान का नाम बता जो नाम को याद नहीं है और पूरा मिला का हिस्सा था जो प्लिवा hановा इसकी नीचे और सो ने यहां बहुत तादाद में मिलता है Jaai a god में और शाय और जो दुद्रैज्ट देखो और हम लोग इसके अंदर आ गए एक गुफ़ा है जहानुमान जी की मंदिर है अंदर और यह प्रवेश द्वार है यहां का बहुत ही के अंदर एक है तो इसके परेंग आया है इसके बिद्वा और हम टूक भुफ़ा कि अगता है तो आप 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 है तो आप तोर्च मार भी लग लग ले जो किया वह जा रही है कि दिखांग किया पता कहां जाएगे लिए बुखांग कि अजया है कि एक सेक्ड़ एक जाते मान खतम हो गई हाथ भारा आधि की अजया है है अब भासा कि अचिछा लैना जो पड़ी ए आगे दिख्टे चल अब हर गुफा कई न गई निकली रहिए गुफा बहुत दूर तक गई हुई है बैटमैन एब चमगादा रहे हैं यह सब चमगाद ही लेकल नाए बैट यह गुफा बंद करने गई है और यहां ताला है कि इतना अचानक से आए है कि वेले चुवा है फिर बाद में बाद में देगे तो बैट तो चलो हम लोग आ रहें वहां से और यहां एक और अजूबे वाली चीज है यह एक बाबा की कोठी है यहां हो मैं यहां बता बाबा के बारे में बाबा यहीं जिन्दगी पर रहते हैं हां फिर जब पानी का बार होड़ाता है तो यह अपना हमेशा है तो यह वह बोट है सामने ही रखते हैं यह और जब बाड़ा जाती है सब ढूब जाता है यह सब बाबा बोट पर ही रहते हैं यह जगे छोड़ते नहीं है कि सोभी मैंको लगा कि शूटिंग हो रही यह क्योंकि याँ भी केसरी लाल की कोई तो फिल्म का शूट चालु है तो मैं पर यह शूटिंग का सेट है तो लेकिन मेरे भाई-लोग में बताया कर लेकिन फिर भी में कोई यaf responsible को में यह वाया इदर बच किया गिरते गिरते इस पहले पूरा पानी हुआ करता था यह समुंदर के अंदर की रेत है और कुम मेला जो है वो यहीं लगता है पुरा पानी लिकाल दिया जाता है यहां से अ अब भी थोड़े तैम पहले कुम मेला यहां सेबंद लिकला है मतलब कुम मेला खतम हो भी जो यह है सबसे पुराना ज्जाड और कहते हैं कि साथ जानवरों की शकल दिखती है अब लेट शेक हमें दिखती है कि नहीं कि अधर का वो था क्या फिर था शेर का सिर बना था अंदर का अधिका तरफ इसमें कि पूरा में को प्रोकोडाइल जैसा लग रहा है मगर मत जैसा कि चलो एक जानुवर मान लिया कि इत्ता पुराना होने के कारण गायब हो गया होगा तो गया होगा यहां जितने भी घर है उसमें आर सीच छट नहीं डालते हैं सीफ पत्रा वह भी स्टील का अगर किसी ने भी आर सीच डाला तो घर गिर जाता है क्योंकि यहां हर घर में यही है पक्का किसी का नहीं है सीफ दरगा को छोड़के मस्जीद को छोड़के कोई भी घर में च्छत नहीं है है नख WIN K एक जाजाम कर दो माशला प्पी कोफिस अए पापी है मिर जाए मैं ये जाए मीं है झाल